Welcome welcome Hina के किचन में welcome. मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज हम बनाएंगे आलू गोभी पालक की बहुत ही मज़ेदार सी सब्ज़ी। बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही मज़ेदार बनती है। सर्दियों के इस मौसम में आलू गोभी पालक बहुत ही अच्छे मार्केट में आ रहे हैं। आलू भी नए वाले आ रहे हैं, जिससे सब्जियों का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। यूँ तो सभी सब्जियाँ बारह महीने मिलती हैं, लेकिन सर्दियों में बिल्कुल फ्रेश वेजिटेबल्स आती हैं। जैसे गोभी का सीज़न होता है, पालक का सीज़न होता है, नए वाले आलूओं का सीज़न होता है, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जियों में। बहुत ही मज़ेदार लगती हैं सब्जियाँ इनसे। तो चलिए इस मज़ेदार सी आलू गोभी पालक को किस तरीके से बनाना है एक बार देख लेते हैं। आलू पालक की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर देखिए हाफ़ के जी गोभी ली है, जिसको हमने बहुत अच्छे से वॉश करके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं करने हैं, थोड़े बड़े साइज़ के ही करने हैं। ये दे, आप देख सकते हैं इतने बड़े बड़े साइज़ के हमने पीस कट कर लिए हैं। और ये हमने तीन आलू लिए हैं, जिनको हमने छील कर बहुत अच्छे से छोटे छोटे क्यूब्स में कट करके वॉश कर लिया है। ये हमारे पास एक medium size का प्याज है, जिसको हमने बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। और ये हमारे पास देखिए एक बाउल पालक है, जिसको हमने वॉश करके अच्छे से बारीक बारीक कट कर लिया है। ये हमारे पास तीन टमाटर हैं छोटे, जिनको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। ये दो इंच अदरक का टुकड़ा है, जिसको भी हमने बारीक चॉप कर लिया है। और ये तीन से चार हरी मिर्च है, इनको भी हमने बारीक कट कर लिया है। इसमें अदरक बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जाता है, गोभी में अदरक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, इसलिए आप ज़्यादा ही डालिएगा। अब यहाँ पर एक पैन में 100 ग्राम हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम चॉप की हुई प्याज, इसको फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस प्याज को हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे बस कलर चेंज हो जाए प्याज का, तब तक हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है, प्याज सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट। अदरक हमने कट करके रख लिया है, लहसुन का हम यहाँ पर पेस्ट ऐड कर रहे हैं। बस इसको भी मिक्स कर देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब ये देखिए लहसुन अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। बस अच्छे से मिक्स करेंगे।
कुछ सेकंड के लिए इसको इसी तरह भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे हमारे मसाले जले नहीं। और इसी तरह पानी डालते हुए हम इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, दो मिनट के लिए, जिससे सभी मसालों का कच्चापन निकल जाए। बस ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च और अदरक। और इसी के साथ हम ऐड कर देंगे टमाटर थोड़े से और थोड़ा सा अदरक और टमाटर हमने बचा लिए हैं। बस हरी मिर्च, टमाटर, अदरक को कुछ सेकंड के लिए इसी तरह भून लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पालक और इसी के साथ हमें ऐड करने हैं आलू। पालक और आलू को हम एक साथ डालकर भून लेंगे। ये देखिए, अब आलू और पालक को इसी तरह चलाते हुए हमें भूनना है। पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि पालक खुद अपना पानी छोड़ देता है, पानी रिलीज़ करता है पालक, इसलिए हमें पानी ऐड नहीं करना है। और मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे कुछ देर के लिए कवर करके पकाएंगे। ये देखिए पानी भी छोड़ दिया है पालक ने और हमारे हाफ आलू हमारे टेंडर हो चुके हैं और पालक का भी कच्चापन निकल चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम गोभी। बस गोभी को अच्छे से इसके साथ मिक्स कर देंगे। आलू गोभी की ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार लगती है। बस अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे कवर करके हम तब तक पकाएंगे जब तक हमारे गोभी और आलू गल ना जाएं। आलू गोभी पालक की ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। बस ये देखिए आलू गोभी हमारे गल चुके हैं। अब जो टमाटर और अदरक हमने बचाए थे बस वो भी ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे सब्जियों के साथ। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया भी ऐड करेंगे, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है सभी चीज़ों का। बस कवर कर देंगे। कवर करके हमें थोड़ी देर रख देना है, हमें गैस ऑन नहीं करना है, बस कवर कर देना है सिंपली, जिससे ये स्टीम में ही सभी चीज़ों का फ्लेवर वेजिटेबल में मिक्स हो जाए। हम्म, बहुत ज़बरदस्ती खुशबू आने लगी है। आलू गोभी पालक की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। बस डिश आउट करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखिए सुपर टेस्टी हमारी आलू गोभी पालक की सब्ज़ी बनकर तैयार है। कैसी लगी आपको हमारी सब्ज़ी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और ऐसी ही सिंपल, आसान और मज़ेदार सी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ ऐसी ही सिंपल, आसान और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।